हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम डोर मैट बनाना सीखेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और वीडियो को शेयर भी करना। तो सबसे पहले मैंने एक पुरानी मेरी बेडशीट थी, उसका मैंने एक सर्कल कट कर लिया है। ये देखो नाइन इंच पे निशान लगा के मैंने एक सर्कल मैंने कट कर लिया है। और ये दो कपड़े लूँगी मैं, सिल्क फैब्रिक है, जैसा भी फैब्रिक आपके पास पड़ा हो आप ले सकते हो। और ये एक देखो मैंने दस इंच लंबा एक मैंने पैटर्न बना लिया है, तीन इंच ऊपर से रखा है और एक इंच नीचे से। तो ऐसी ही तिरछी मैंने इसकी शेप दे ली है। अब हमने कपड़े पे सेम ऐसा ही पैटर्न जो मैंने ये पैटर्न बनाया है एक, उसको ऊपर रख के ये देखो ऐसे हमने कपड़े को कट कर लेना। तो मैंने पाँच छः तय कपड़े की लगा ली है ताकि एक बार में ही छः सात पीस मैं इकट्ठे ही कट कर लूँ। तो इकट्ठे ही ये देखो हमारे ये इतने सारे पाँच छः पीस आ जाएंगे इकट्ठे ही। तो दस इंच लंबा मैंने ये बनाया है, जो बुकरम का मैंने एक सांचा सा बनाया है, दस इंच लंबा रखा है, ऊपर से चार इंच चौड़ा है, हाँ चार इंच ऊपर से चौड़ा है और नीचे से एक इंच है। ये देखो ऐसे ही सारे पीस मैं कट कर लूँगी, ऑरेंज कलर के भी और ग्रीन कलर के भी। तो ये देखो कितने सारे पीस हमारे एक साथ में ही कट हो गए, क्योंकि मैंने इसकी अच्छे से तीन चार तय लगा ली थी ना, ऐसे ही मैंने ग्रीन कलर के भी कट कर लिए हैं। ये देखो सारे कितने सारे पीस मैंने कट कर लिए हैं, जितने भी मुझे चाहिए। अगर कम होंगे तो मैं फिर से कट कर लूँगी। ये देखो अब हमने फोल्ड करके ऐसे सिलाई लगानी है, ऐसे इसको डब इसको डबल करके ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है। ये देखो ऐसे ही सारे पीसेस ये देखो ऐसे डबल करके और सीधी हमने एक सिलाई लगा देनी है यहाँ पे। तो सारे पीसेस तैयार करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ कैसे हमने आगे इसका कैसे इनको प्रेस करनी है। ये देखिए सारे पीस मैंने सिलाइयाँ लगा ली हैं। अब ये देखिए कैसे हमने इसको सीधा करना है। ऐसे सीधा करेंगे, ये देखो ऐसे है, ऐसे सीधा करके और सिलाई सेंटर में ले आएंगे और ऐसी हमारी ये पत्ती सी बन जाएगी। ये देखो ऐसे पत्ती बन जाएगी और ऐसे ही मैं सारे पीस तैयार कर लूँगी और प्रेस करते जाएंगे हम। प्रेस से हमने इनको अच्छे से बिठा लेना है। तो सारे पीस ऐसे ही मैं तैयार कर लूँगी। तो प्रेस हमने अच्छे से करनी है, अच्छे से इनको बिठाना है ताकि हम जब ये पूरा पैच बनाए ना तो फिनिशिंग के साथ हमारा ये पैच बने, क्योंकि सिल्क फैब्रिक है ना काफ़ी पतला है, ये जो शंटोन फैब्रिक होता है ना वो वाला फैब्रिक है ये। तो सारे पीसेस जो थे मैंने देखो प्रेस करके तैयार कर लिए हैं। अब हमने कैसे इनको स्टिच करना है अभी आपको मैं बताती हूँ। तो ये पैच जो है आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा पैच बना के आप बेडशीट पे भी ये देखो, ऐसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, ऐसे हमने रखना है और ऐसे इसको स्टिच कर देना है। तो ऐसे ही सारे पीसेस जो है, एक ग्रीन और एक ऑरेंज साथ साथ में मैं स्टिच करते जाऊँगी। ये देखिए ऐसे, अब ऑरेंज कलर का ये देखो ऐसे उल्टा करके रखूँगी और फिर से यहाँ पे सिलाई लगा दूँगी। पूरा बराबर करके हमने रखना है ताकि हमारा पैच जो है बिल्कुल अच्छा सा आए, परफेक्ट सा। अभी सारा स्टिच करके मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो बराबर करके कोने के साथ हमने कोना मिला के फिर इसको पैच को तैयार करना है। तो हाँ, मैं बता रही थी आपको कि ये पैच बना के आप बेडशीट भी के पे भी यूज़ कर सकते हो, इसके साथ आप कोई पिल्लो कवर या कुशन कवर भी बना सकते हो। एक मैंने ना कुशन कवर बनाया था काफ़ी पहले, स्टार्टिंग में मैंने वीडियो डाला था, तो सभी लोगों ने भी बहुत सारा पसंद किया था और उस पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ भी आए थे। साढ़े चार लाख के करीब उस पर व्यूज़ आए हैं, तो काफ़ी पसंद किया था वो जो मैंने बनाया था। तो उसका कलर भी बहुत ही ब्यूटीफुल था और ये जो मैंने आज ये बनाया है इसका भी कलर बहुत अच्छा है। तो ये जो मैं आज वाला जो ये प्रोजेक्ट बना रही हूँ, इसको आप एज ए डोर मैट भी यूज़ कर सकते हो और कहीं पे भी डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हो, जैसे टेबल के सेंटर पे इसको रख सकते हो, तब भी ये काफ़ी सुंदर लगेगा टेबल पे रखा हुआ। और अगर, अगर आप डाइनिंग टेबल के लिए बनाना चाहते हो ना, तो डाइनिंग टेबल के लिए भी आप जो है इसके कितने सारे पीसेस जो है तैयार बना के और डाइनिंग टेबल को भी अपने सजा सकते हो। अब लास्ट वाले को ऐसे ही मैं स्टिच कर दूंगी। ये देखो तो गुलाई में अपने आप ही गुलाई बनती जाएगी, हम इनको स्टिच करते जाएंगे तो गुलाई अपने आप बनती जाएगी। अब हमने इसको प्रेस कर लेनी है, तो एक साइड को ही हमने सारा मार्जिन जो है रखना है और इसको प्रेस कर लेनी है। तो ये देखिए प्रेस मैंने कर ली है, इसको अच्छे से बिठा लेना है प्रेस के साथ हमने। ये देखो तो कितना ब्यूटीफुल हमारा ये पैच जो है बनके तैयार हो गया। तो अब हमने जो ये सर्कल वाला मैंने एक पीस कट किया था ना पुरानी बेडशीट का, इसको मैं गुलाई में एक, ये देखो रे पट्टी मैंने कट कर ली है, गुलाई से इसको गुलाई में पूरा इसको फिनिश कर लूँगी ताकि इसके धागे ना निकले। ये देखो ऐसे रखूँगी, ऐसे गुलाई में पट्टी को लगा दूँगी और ये देखो ऐसे पूरा इसको स्टिच करके, तो ये देखिए स्टिच मैंने कर लिया है। अब इसको इस साइड को उल्टा लूँगी, ये देखो ऐसे करके, और ऊपर से सिलाई लगा दूँगी चारों तरफ गुलाई में। तो ये देखिए फ्रेंड्स सिलाई मैंने लगा ली है, तो ये हमारा तैयार हो गया। ये देखो जो नीचे वाला बेस था, इसके ऊपर ही मैं ये जो पैच है इसके ऊपर ही अटैच करूँगी। तो आप ध्यान से देखिएगा कि कैसे मैंने इसको पूरा बराबर करके मैंने रखना है इसको।
ये देखो तो नौ इंच का मैंने ये कट किया था राउंड में जो ये सर्कल बनाया था ना, सेंटर से नौ इंच का निशान लगा के पूरा सर्कल बनाया था और नीचे वाला मैंने दस इंच रखा था। तो देखिए ये थोड़ा सा हम हमारा बढ़ बढ़ के आना चाहिए ना जो हमारा ये ए, कोने से है। तो अब अब मैं क्या करूँगी, इस पर पूरे बराबर से रख के सारे इसको पहले पिन अप कर लूँगी। पूरे गुलाई में मैंने इसको बराबर करके ये देखो यहाँ पे सारे पिन्स लगा लेनी है ताकि हमारा ये जो सिलाई है ना बिल्कुल परफेक्ट आए। अब ये देखो जहाँ पे मैंने पिन्स लगा ली हैं, तो जहाँ पे मैंने वो नीचे वाली साइड एक पट्टी लगाई है ना ऑरेंज कलर की, उसके ऊपर नीचे हमने देखते रहना है हाथ से कि हमें पत, साथ साथ में उसके ऊपर ही हमने सिलाई लगानी है। तो आप जब सिलाई लगाओगे ना नीचे से आपने साथ साथ में इसको जो है बराबर करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है ताकि इसमें कोई झोल ना आए, क्योंकि अब पिन पिन्स हमने लगा ली है ना तो झोल नहीं आएगा। बस धीरे धीरे हमने सिलाई लगानी है, एकदम से नहीं लगानी है। साथ साथ में कपड़े को सेट करते जाएंगे ना, ये देखो सिलाई कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी आ रही है। तो ऐसे ही पूरी गुलाई में मैं इस पर सिलाई लगा लूँगी और जो मैंने पिन्स लगाई हैं उनको उतार लूँगी और गुलाई में पूरे ऐसे ही सिलाई लगा लगा लेंगे। तो देखो कितना अच्छा सिलाई आप देख रहे हो ना, कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ हमारी सिलाई लग रही है। ये देखो पूरा जो हमने अंदर वाली साइड पाइपिंग लगाई थी ना, उसके ऊपर ही सिलाई आ रही है बहुत अच्छे से। तो अभी दिखाती हूँ आपको कैसे आई है ये सिलाई पूरी हमारी, देखो फिनिशिंग के साथ। ये देखो, देख लीजिए आप कितनी अच्छी आई है। अब इसका सेंटर में जो ये अभी राउंड में गुलाई में खाली है, इसके ऊपर हम एक गुलाई में देखो एक पीस मैंने कट कर लिया है। तो मैंने पेस्टिंग पेपर के ऊपर कर लिया है, ये कटिंग कर ली है। अब मैं ऑरेंज कल कपड़ा लूँगी। आप चाहो तो यहाँ पे ग्रीन भी लगा सकते हो, लेकिन मेरे पास ऑरेंज ज़्यादा था तो मैंने ऑरेंज ले लिया। अब ये देखो पे, पेपर पेस्टिंग जो थी मैंने कपड़े पे पेस्ट कर ली है। गुलाई में इसको कट कर लूँगी और छोटे छोटे कट्स लगा के इसको फोल्ड कर लूँगी। पहले प्रेस के साथ ही मैं इसको थोड़ा फोल्ड कर लूँगी और ये देखो प्रेस के साथ मैंने छोटे छोटे जो कट्स लगाए हैं उनको ये देखो ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखो अब सेंटर में रखूँगी इसका पूरा सेंटर करके। पहले ना एक कच्ची सिलाई लगा लेती हूँ, जो मार्जिन है उसको दबाने के लिए एक कच्ची सिलाई मैंने लगा ली। तो ये जो मैंने कच्ची सिलाई लगाई है बड़े टांके के साथ, बाद में इस सिलाई को मैं निकाल दूँगी। अब पूरा सेंटर में रखूँगी और सेंटर में एक पिन लगा लूँगी। अब पूरा गुलाई में हमने इसको ये देखो स्टिच कर देना है।
तो ये देखिए सिलाई हमारी लग चुकी है गुलाई में, बिल्कुल बराबर से हमने सिलाई लगानी है किनारे किनारे पे, फिनिशिंग के साथ ये वाली हमने सिलाई लगानी है। अब मैं इसके धागे वगैरह जो है फिनिश कर लेती हूँ। तो जो मैंने एक कच्चा टांका लगाया था ना, मैं आपको कहा था कि बाद में निकाल दूँगी, तो वो सिलाई मैं अब निकाल दूँगी क्योंकि बड़ा टांका हमने लगाया था। जब भी आपने कोई कच्ची सिलाई लगानी है ना तो बड़ा टांका करके ही लगानी, जो रफ सिलाई होती है तो बड़ा टांका करके ही हमने लगानी होती है ताकि बाद में हम उसको आसानी से निकाल सकें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो पैटर्न था हमारा जो था पूरा बन के तैयार हो गया। तो देखो कितना सुंदर सा आया है ना, कितना अच्छा हमारा ये लुक इसका आया है और नीचे वाली साइड से भी पूरा फिनिशिंग के साथ तैयार हो गया। तो आप इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, एज ए डोर मैट भी यूज़ कर सकते हो और सेंटर टेबल पे भी आप इसको डेकोरेट कर सकते हो, कहीं पे भी आप अपने हिसाब से डेकोरेट कर सकते हो। तो ये देखो हमारा बिल्कुल फिनिशिंग के साथ और बहुत ही प्यारा सा कलर कॉम्बिनेशन हमारा बन के तैयार हो गया। तो अभी आप बताना कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। और फ्रेंड्स अगर आप वीडियो देखते हो, आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा आपने वीडियो को शेयर करना है ताकि और किसी को भी फ़ायदा मिल सके वीडियो का। और आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आप कमेंट करते हो ना तो हमें भी काफ़ी अच्छा लगता है और मोटिवेशन मिलता है कि हमारी चीज़ आपको पसंद आ रही है। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.